क्या हुआ जब अपने नाग की हत्या का बदला लेने के लिए एक इच्छाधारी नागिन ने करी सारी हदे पार ये घटना जानकर आपके भी रॉंग्टे खड़े हो जाएंगे दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले महादेव शिव के सच्चे भक्त कमेंट बोक्स में हर हर महादेव जरूर लिखें दोस्तो देवो के देव महादेव के लिए एक लाइक तो जरूर बनता है राजस्थान के एक छोटे से गाओ चांदपुर में खेट के समीब ही एक कुवे में इच्छाधारी नाग और नागिन का एक जोडा रहा करता था एक रात्री की बात है जब इच्छाधारी नागिन अपना रूप बदल कर चांदपुर गाउ में यूही ब्रह्मन के लिए निकली थी और कुए के पास उस समय इच्छाधारी नाग सो रहा था उस समय वहां बड़ा ही अंधेरा था राजू और मंगल नाम के दो व्यक्ति अपना सारा काम निपटा कर उसी कुए के पास से अपने ट्रक से गुजर रहे थी ऐसे में अंधेरे में भूलवश राजू को पता ही नहीं लगा और ट्रक से उस इच्छाधारी साप के फन को उसने कुचल दिया इसके बाद जैसे ही नाग ट्रक के नीचे आया उन्होंने ट्रक रोक कर देखा तो उन्हें ग्यात हुआ कि उन्होंने एक नाग की हत्या कर दी है जब दोनों को पता चला कि ये कोई साधारन नाग नहीं अपी तु इच्छाधारी नाग है तो उन्होंने उसे उठा कर पास में हिस्थित कुए में फेक दिया और वहां से भाग निकले इधर जब इच्छाधारी नागिन वापस कुए के पास लोट कर आई तो अपने मृत नाग को कुए में देख करके वो बेसूद हो गई उस नाग की आँखों में उसने उसके कातिलों को देख लिया था उसके बाद उसके दिमाग में अब बस एक ही शवद चल रहा था बदला उसने उसी समय प्रन किया कि जिसने भी मेरे नाग की हत्या करी है मैं उन दोनों इनसानों को इसी कुए के अंदर ही मारूंगी ऐसे में उसने बहुत सालों तक उसी कुए में रहकर अपने नाग के कातिलों का इंत अपने नाग की हत्या का बदला लेने के लिए बहुत ही जादा तड़प रही थी उसके सबर का बान अब तूट चुका था और उसने निश्चे किया कि अब मैं गाओं में जाकर ही उन दोनों हत्यारों से बदला लूँगी उसने एक बहुत ही सुन्दर कन्या का रूप बन ना चाहां पर वो उसे कहीं पर भी नहीं मिले परन्तु रातरी के समय मंगल और राजू पुना अपने काम से घर लोट रहे थे आज वो दोनों पैदल ही वापस आ रहे थे के तभी उन पर इच्छाधारी नागिन की नजर पड़ गई उस समय उसने बहुत ही सुन्दर कन्य कर रूप धारन कर रखा था ऐसे में वो राजू और मंगल को अपनी सुन्दर्ता से लुभाने लगी वो दोनों उसकी सुन्दर्ता पर मोहित हो चुके थे ऐसे में उस लड़की ने कहा कि आओ मैं तुम्हें स्वर्ग की सैर कराती हूं वो दोनों भी बेसूद हो गए और पीछे पीछे जाने लगी वो उस लड़की की सुन्दर्ता में इतने मोहित हो चुके थे कि उन्हें समझ ही नहीं आ रहा था कि वो दोनों उसी स्थान पर जा रही हैं जहां पर उन दोनों ने नाग की हत्या करी थी अब वो लड़की रूपी इच्छाधारी नागिन उन द दोनों को दिखाया जिसे देखकर उन दोनों के पसीने चूट गए और डर के मारे दोनों कापने लगे इच्छाधारी नागिन ने उन्हें अपना पक्ष रखने का मोका तक भी नहीं दिया कि भूलवश ही उनसे नाग की हत्या हुई थी और डस डस कर कुए के पास ही राज और मंगल दोनों को मार कर अपने नाग की हत्या का बदला लिया और अपने प्रण अनुसार दोनों के शव को उसने उसी कुए में फेक दिया जिस कुए में इन दोनों ने उसके नाग के शव को फेका था और वो पुना उस कुए के आस पास ही रहने लगी दोस्तों आप भी इस बात का ध्यान रखियेगा कि किसी भी प्रकार से जाने अंजाने में आप किसी भी साप, नाग या नागिन को चोट ना पहुचाए क्योंकि हमारी एक गलती हमारे उपर बहुत भारी पढ़ सकती है नाग हो या नागिन ये सभी महादेव के गहने हैं हमारा कार्य है कि जिस तरह हम महादेव की भक्ती करते हैं उनहीं के साथ हम इनकी भी पूजा अर्चना करें ना कि इन्हें चोट पहुचाएं साथ ही में इस घटना के प्रती आपकी क्या राय है नीचे कमेंट बोक्स में बताएं और सभी महादेव के दिवाने हर हर महादेव लिखे बिना मत जाईएगा चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आप ऐसे ही घटनाओ वाली वीडियो देख सकें ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे एक लाइक करके अपने दोस्तों और रिष्टेदारों में जादा से जादा शेयर कर दे बाकी अभी के लिए इतना ही जल्द मुलाकात होगी आप से किसी अगली वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद